तो कैसे हैं आप सब? पिछली वीडियो में हमने क्लास इलेवेंथ Economics का जो चैप्टर है price determination यानी कीमत निर्धारण, उसका पार्ट वन और टू दोनों कर लिया है। उन दोनों पार्ट्स में हमने समझने की कोशिश की थी कि प्राइस इक्विलिब्रियम क्या होता है और प्राइस इक्विलिब्रियम में अगर डिमांड इंक्रीज हो जाए, सप्लाई इंक्रीज हो जाए, या फिर डिमांड इनइलास्टिक हो या सप्लाई इनइलास्टिक हो यानी बेलोचदार हो, या फिर मैक्सिमम प्राइस और प्राइ मिनिमम प्राइस क्या होता है, ये सब चीज़ें हमने उसमें कवर की। अब हमारा जो इसमें पोर्शन रह गया है वो रह गया है कि डिसइक्विलिब्रियम से इक्विलिब्रियम पर कैसे रिस्टोर होती है इकोनॉमी। मान लीजिए अब अगर डिसइक्विलिब्रियम होता है, डिसइक्विलिब्रियम का मतलब होता है हिंदी में असंतुलन, ठीक है। अब ये डिसइक्विलिब्रियम होता है दो टाइप का होता है। मान लीजिए सबसे पहले हमारा काम इस चैप्टर में क्या है, दीवारें खड़ी करना और ये इक्विलिब्रियम बनाना। तो सबसे पहले पहली फुर्सत में बना लेंगे डी और एस इक्विलिब्रियम, ठीक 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 ठीक। ये थोड़ा सा ख़राब हो गया। अब ये यहाँ पर ले लेंगे क्यू, यहाँ ले लेंगे पी, ठीक। अब अगर ये इक्विलिब्रियम है डिमांड सप्लाई की वजह से, अब किसी वजह से मान लीजिए डिसइक्विलिब्रियम हो जाता है, मान लीजिए ऊपर हो जाता है ये, ठीक है, तो इसको बोलेंगे हम, इसमें क्या हो गई सप्लाई, देखो यहाँ हो गई क्या ज़्यादा एस वन, और यहाँ देखो ये थोड़ा सा स्ट्रेट लाइन नहीं आती है, पता नहीं क्यों, इसको स्ट्रेट लाइन ले आएंगे, ठीक है, डी वन। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया है कि सप्लाई हो गई है ज़्यादा डिमांड से, तो इसको बोलेंगे हम एक्सेस सप्लाई। क्या बोलेंगे? एक्सेस सप्लाई, यानी पूर्ति अधिक्य। हिंदी में क्या बोलेंगे इसे? पूर्ति अधिक्य। अब देखो इस सिचुएशन में क्या होगा, तो देखो इस वाली सिचुएशन में क्या होगा, डिमांड सप्लाई से ज़्यादा है, ये है ना, तो अब यहाँ लिख लेते हैं कि डिमांड से ज़्यादा सप्लाई है, तो डिमांड से ज़्यादा सप्लाई है तो जो प्राइजेस होंगे उस पर क्या प्रेशर पड़ेगा। भाई मार्केट में माल की डिमांड कम है, सप्लाई बहुत ज़्यादा है, तो प्राइस पे क्या प्रेशर पड़ेगा? प्राइस पे प्रेशर पड़ेगा गिरने का, गिरने का, गिरने का। तो जब प्राइस गिरेंगे तो प्रोड्यूसर्स जो हैं वो प्रोडक्शन को क्या करेंगे, घटाएंगे, जिसकी वजह से उनकी सप्लाई क्या होगी, घटेगी। और जो ये सप्लाई घटेगी तो ये इतनी घटेगी, ये तब तक चलेगा प्रोसेस, ये प्रोसेस तब तक चलेगा जब तक ये डिमांड और सप्लाई वापस से इक्विलिब्रियम में नहीं आ जाएंगे, ठीक। तो वापस से ये सप्लाई घटने लगेगी नीचे की तरफ और डिमांड भी बढ़ेगी। डिमांड क्यों बढ़ेगी? जब प्राइस बढ़ घट रहे हैं तो प्राइस घटने की वजह से जो डिमांड है उस पर कैसा प्रेशर पड़ेगा, बढ़ने का प्रेशर पड़ेगा, ठीक है, और सप्लाई पे घटने का प्रेशर पड़ेगा, ठीक। तो इस वजह से ये वापस से रीस्टोर हो जाएगा। तो हमारी जो जब भी डिसइक्विलिब्रियम में होती है इकॉनमी, तो वापस से वो क्या हो जाती है, रीस्टोर हो जाती है। यहाँ मैं गलत लिख रहा हूँ, यहाँ ये ऐसे बना देते हैं, रीस्टोर हो जाता है वापस से, यानी पुनः संतुलन में हो जाता है।
पुनः संतुलन हो जाता है। तो आंसर कैसे लिखना है? आंसर आपको यही लिखना है कि यदि एक्सेस सप्लाई होती है या डिमांड सप्लाई एक्सेस डिमांड से ज़्यादा होता है या डिसइक्विलिब्रियम होता है तो then यहाँ से बोल रहा हूँ मैं तो तो क्या होगा? रिस्टोर हो जाएगा वापस, रिस्टोर हो जाएगा इक्विलिब्रियम। कैसे हो जाएगा? जैसे ये प्रोसेस लिखा है, ये वाला पूरा प्रोसेस आप आगे लिख दो जो मैंने ऊपर बोला है। वो क्या बोला है मैंने कि डिमांड कम होगी तो प्रेशर पड़ेगा प्राइस पर, प्राइस पे प्रेशर जो पड़ेगा तो उसकी वजह से जो भी खेल होंगे सप्लाई घटेगी और डिमांड बढ़ेगी, ठीक, और वापस से रिस्टोर हो जाएगा। अब दूसरा केस देखते हैं एक्सेस डिमांड का। अब देखो एक्सेस डिमांड में क्या होता है। मान लो फिर से हम अपना इक्विलिब्रियम बनाएंगे, ये हमारा इक्विलिब्रियम है, ठीक, ये ओ आई, ये डी, ये एस इक्विलिब्रियम, ये क्यू, ये पी। अब मान लीजिए इक्विलिब्रियम डिटरमिन हो जाता है यहाँ पर या यहाँ पर हो जाता है, जहाँ पर हमारा डिमांड हो जाती है डी वन और सप्लाई होती है एस वन। अब इस केस में क्या हुआ है, इस केस में क्या हुआ है, ये हो गई है डिमांड ज़्यादा सप्लाई से, यानी डिमांड ज़्यादा यानी एक्सेस डिमांड। एक्सेस डिमांड को हिंदी में क्या बोलते हैं? मांग अधिक्य, मांग अधिक्य, ठीक है जी। अब क्या होगा इसमें, जब डिमांड हो गई, आंसर डिमांड ज़्यादा है सप्लाई से, तो इस केस में क्या होगा, इसमें प्राइस पे प्रेशर पड़ेगा, प्राइस पे प्रेशर पड़ेगा कैसा, बढ़ने का। क्यों पड़ेगा? अभी वो बताओ, अगर मार्केट में जो मार्केट में अगर डिमांड ज़्यादा है, यानी माल की डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है, डिमांड माल मार्केट में डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है, तो प्राइस पर कैसा प्रेशर पड़ेगा, बढ़ने का। और जब प्राइस बढ़ेंगे, है ना, जब प्राइसेस हमारे बढ़ेंगे तो प्रोड्यूसर्स क्या होंगे, मोटिवेट होंगे प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, है ना, प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, यानी वो सप्लाई क्या करेंगे, बढ़ाएंगे, ठीक। और जब प्राइस बढ़ेंगे तो डिमांड पे कैसा प्रेशर पड़ेगा, डिमांड पे प्रेशर पड़ेगा घटने का, हम्म, तो डिमांड घटेगी। तो एक तरफ सप्लाई जो है वो बढ़ेगी और एक तरफ डिमांड जो है वो घटेगी। तो ये सप्लाई इतनी बढ़ती चली जाएगी, ये प्रोसेस तब तक चलेगा, यहाँ पर कर देते हैं, ये, ये प्रोसेस जो है तब तक चलेगा जब तक ये रिस्टोर नहीं हो जाता। ये जो प्रोसेस है ये हमारा तब तक चलेगा जब तक ये सप्लाई बढ़ के इसके बराबर और डिमांड घट के ये दोबारा से रिस्टोर ना हो जाए, ठीक है। तो ये हमारा इक्विलिब्रियम हमेशा रिस्टोर हो जाता है, ठीक है, थोड़ा टाइम लगता है। इसी को जो है, इसी को एक तरह से हमारी इकोनॉमी हमेशा इक्विलिब्रियम में आती है, बट टाइम लगता है, कभी कम टाइम लगता है, कभी ज़्यादा टाइम लगता है। इसीलिए केन्स ने अपनी थ्योरीज दी थी। और एडम स्मिथ जो है इनविजिबल हैंड्स बोलता था, दृश्य हाथ, वो आपके कौन उसमें नहीं है सिलेबस में, आप देख लेना। फादर ऑफ Economics यानी एडम स्मिथ सत्रह सौ छिहत्तर में जिनकी बुक आई थी, उन्होंने अपनी बुक में क्या क्या कहा है।
अगर आपकी Economics में इंटरेस्ट हो आगे पढ़ने के लिए। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर पूरा ख़त्म हो जाता है, जिसमें price determination में हमने price determination क्या होता है, डिसइक्विलिब्रियम क्या होता है, इसमें चेंजेस कैसे होते हैं डिमांड और सप्लाई में, और किस तरीके से इसमें मैक्सिमम मिनिमम प्राइस हमने देखे क्या होते हैं मैक्सिमम प्राइस और मिनिमम प्राइस। तो आज के लिए, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखनी है Economics के ऊपर तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, और आपको कोई क्वेरीज हैं तो कमेंट्स में रिप्लाई कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।
दुनिया के इस चिड़ियाघर में तरह तरह का जलवा, मिले किसी को सूखी रोटी, किसी को पूरी हलवा, अरे भाई किसी को पूरी हलवा। ओ बेटा जी, खिचड़ी का मजा कभी नरम कभी गरम, कभी नरम नरम कभी गरम गरम कभी नरम गरम नरम नरम।
ओ बेटा जी।
ओ बेटा जी, अरे ओ बाबूजी, किस्मत की हवा कभी नरम कभी गरम, कभी नरम नरम कभी गरम गरम कभी नरम गरम नरम।